दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे स्कैल्पिंग के बारे में। स्कैल्पिंग होता क्या है और डे ट्रेडिंग और स्कैल्पिंग में क्या बेसिक डिफरेंस होते हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर वीडियो समझ में आता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस पर लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। तो अब पहले हम लोग बात करते हैं स्कैल्पिंग होता क्या है। हम स्कैल्पिंग, जैसे ही इंग्लिश का वर्ड है और स्कैल्पिंग का मतलब होता है बेसिकली चोर बाजारी बोलते हैं इसको। तो स्कैल्प कैसे करते हैं हम स्टॉक मार्केट में, स्कैल्प करके कैसे प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं और एक day trader mean intraday trader में और स्कैल्पर में क्या डिफरेंस होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो हम इसको भी समझेंगे, इंट्राडे ट्रेडर और डे स्कैल्पर, तो इसमें क्या डिफरेंस होता है हम इसको भी जानेंगे। अगर आप स्कैल्पिंग सीख गए, और स्कैल्पिंग करना इतना आसान नहीं होता है, स्कैल्पिंग के लिए जो फंड होता है उसकी रिक्वायरमेंट भी अलग होती है। तो स्कैल्पिंग के लिए कितने फंड की रिक्वायरमेंट होती है और इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए किस तरह की रिक्वायरमेंट होती है, ये सारी चीज़ें समझते हैं। देखिए, इंट्राडे ट्रेडिंग में जब भी होते हैं तो हम लोग टेक्निकल एनालिसिस का सहारा लेते हैं कि हमारा सपोर्ट कहाँ है, हमारा रेजिस्टेंस कहाँ है। मार्केट जब रेजिस्टेंस के आसपास कहीं होगा तो हम मार्केट को शॉर्ट कर सकते हैं, मार्केट जब सपोर्ट के आसपास होगा तो हम मार्केट को लॉन्ग कर सकते हैं। तो इस तरह की कॉन्सेप्ट होते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग में। अगर कहीं किसी लेवल का ब्रेकआउट आ रहा है तो हम वहाँ पे इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं। इंट्राडे ट्रेडिंग जनरली हम 1 घंटे 2 घंटे तक एक ट्रेड में बने रहते हैं। लेकिन स्कैल्प में क्या होता है, स्कैल्प में हम लोग इस तरह से नहीं करते हैं। स्कैल्प में हम हर एक कैंडल के ओपन, क्लोज और लो, हाई को ट्रेड करते हैं। किसी कैंडल का हाई, किसी कैंडल का लो, किसी कैंडल का ओपन और उसका क्लोज। इस कैंडल के बीच में सपोज कीजिए 15 मिनट की कैंडल है, इस 15 मिनट की कैंडल ने एक हाई बनाया, एक लो बनाया, एक ओपन और एक क्लोज किया, तो हमें ट्रेड इसी के बीच में लेनी होती है। तो ये ट्रेड जो है ना 1 से 2 मिनट में ख़त्म हो जाने वाला ट्रेड है, इसको हम स्टॉक मार्केट में स्कैल्पिंग बोलते हैं। अब स्कैल्पिंग करते टाइम हमें जो रिक्वायरमेंट होती है, हमें सबसे इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है आपके एक्सपीरियंस की। आप मार्केट में कितने एक्सपीरियंस्ड हो, आपको पता है कि कोई रेड कैंडल बनी, उसके बाद जस्ट उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनी, वो ऊपर तक गई, तो ये हमारा स्कैल्पिंग ट्रेड यहाँ पे हो जाता है कि हमने उस रेड कैंडल, हो सकता है ये कैंडल फिर बाद में रेड में क्लोज हो जाए, नीचे क्लोज हो जाए, लेकिन जो ये नीचे कुछ पॉइंट्स मिले इसको हम लोग स्कैल्पिंग ट्रेड बोलते हैं और यहाँ पे हम लोग स्कैल्पिंग करते हैं। अगर हमें स्कैल्पिंग को ठीक से समझना है तो हम इसके कॉन्सेप्ट को यहाँ से देख सकते हैं कि डे ट्रेडिंग मतलब कि एक जो ट्रेडिंग our है उसमें 1-2 घंटे तक का उसमें ट्रेड रहता है डे ट्रेडिंग के अंदर। लेकिन स्कैल्पिंग के अंदर 5 सेकंड से लेके 1 मिनट के बीच तक का जो है यूज़ होता है टाइम, तो इसको हम स्कैल्पिंग कहते हैं। और इसके जो अकाउंट साइज़ है ये एवरेज अकाउंट साइज़ होता है, लेकिन स्कैल्पर के पास बड़ा पैसा होता है। अगर उन्होंने 5 पॉइंट कमाने हैं और उनके पास 1 लाख क्वांटिटी है तो उनका 5 लाख का प्रॉफिट होगा एक स्कैल्पिंग ट्रेड में। तो हम लोग इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जो बड़े अकाउंट होते हैं वहाँ पे स्कैल्पिंग ज़्यादा होती है। मीन यहाँ पे अगर हमने 5 पॉइंट बनाए और क्वांटिटी 1 लाख के आसपास हुई तो हमारा जो एवरेज प्रॉफिट है 5 लाख के आसपास होगा। तो यहाँ पे जो एवरेज प्रॉफिट है उनकी जो ब्रोकिंग है तो वो जो ब्रोकरेज चार्जेज हैं वो भी इसमें बहुत ही कम लगते हैं, एक ट्रेड जितने लगने वाले हैं, लेकिन उनका इंस्टेंट प्रॉफिट 5 लाख का हो जाता है। तो इस तरह से लोग स्कैल्पिंग मार्केट में बहुत बड़े लेवल पे स्कैल्पिंग होती है। अब थर्ड पॉइंट है, जो डे ट्रेडिंग है, इसका जो बिजनेस है वो एवरेज स्पीड से होता है। मीन दिन में उनको 2 ट्रेड मिल रहे हैं या 3 ट्रेड मिल रहे हैं, इस तरह से हम डे ट्रेडिंग करते हैं। लेकिन स्कैल्पिंग में आप 10 से 12 ट्रेड प्लान कर सकते हो। मैं हर कैंडल को 15 मिनट की कैंडल को, हर आधे घंटे की कैंडल को आप इस तरह से ट्रेड कर सकते हो स्कैल्पिंग के अंदर। तो यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रेड्स जो हैं वो ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। नंबर ऑफ ट्रेड आपको 12 trade, 14 trade, 16 trade. Actually over trading भी इसी को कहते हैं। हम लोग जब स्कैल्पिंग की बात करते हैं तो हम लोग स्कैल्पिंग कर नहीं पाते हैं तो उसको ओवर ट्रेडिंग कर लेते हैं और कई सारे ट्रेड्स में प्रॉफिट करते हैं, कई सारे ट्रेड में लॉस करते हैं। यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस की बात है कि हम लोग टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे ट्रेड लेते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग में। जैसा कि मैंने बताया कि हम लोग सपोर्ट देखेंगे, रेजिस्टेंस देखेंगे तो और उसके बाद हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। लेकिन वहाँ पे ये कारोबार की ताकत का अनुभव है, मीन उनके जो एक्सपीरियंस है कि भाई एक कैंडल यहाँ पे बना और फिर ये कैंडल 1 मिनट का चार्ट, बहुत छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट लगाते हैं लोग, और फिर 1 मिनट के अंदर ही मार्केट नीचे आया, फिर 1 मिनट के अंदर ऊपर मार्केट गया। मार्केट कुछ इसी तरह से चलता है, ऊपर नीचे करते हुए कॉन्टीन्यूसली मार्केट ना ही नीचे आएगा या फिर कॉन्टीन्यूसली मार्केट ऊपर भी नहीं जाता है। तो इस तरह के जो कॉन्सेप्ट हैं वहाँ पे हम लोग स्कैल्पिंग करते हैं। अब हम लोग चार्ट पे देख लेते हैं कि स्कैल्पिंग में छोटे टाइम फ्रेम पे हम लोग कैसे स्कैल्पिंग कर सकते हैं। ये लाइव मार्केट चल रहा है और यहाँ पे देखिए लाइव मार्केट के अंदर हम लोग बहुत छोटे टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेते हैं। देखिए मार्केट कुछ पॉइंट्स ऊपर गया, फिर नीचे आया मार्केट, फिर कुछ पॉइंट ऊपर गया, फिर नीचे आया मार्केट, फिर कॉन्टिन्यूसली मार्केट ऊपर गया। तो यहाँ पे अगर हम 1 मिनट का चार्ट लगा रहे हैं तो ये हमारा स्कैल्पिंग ट्रेड हो गया। हमने यहाँ पे एंट्री बनाई, यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ, यहाँ पे हमने एंट्री बनाई और एक टारगेट सेट किया जो कि बहुत छोटा टारगेट होगा हमारा। यहाँ पे एंट्री बनाई और यहाँ पे हमने एग्जिट कर दिया। यहाँ से हमें कुछ पॉइंट्स मिल गए, 10-12 पॉइंट यहाँ पे 10 to 12 point हमें मिल जाते हैं। और 12 पॉइंट के अंदर अगर हमारी क्वांटिटी बड़ी है, हमारी क्वांटिटी 1000 के आसपास है, तो हम लोग 12,000 रुपये के आसपास के प्रॉफिट में रहने वाले हैं यहाँ पे। तो इसको हम स्कैल्पिंग करते हैं कहते हैं। अगर हम लोग 15 मिनट का चार्ट देखें, 15 मिनट के चार्ट में एक कोई कैंडल बनती है तो उसका ओपन क्लोज, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं ओपन और फिर एक लिख देता हूँ क्लोज। हमारी कैंडल ओपन हुई और फिर कैंडल ने एक हाई बनाया, फिर कैंडल ने एक लो बनाया और फिर कैंडल क्लोज हो गई, है ना। तो अगर बेयरिश कैंडल बनी है तो ये जो ओपन हाई लो क्लोज है उस तरह से ही इस कैंडल को ट्रेड किया जाता है। अगर इस कैंडल का हम 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा के देखें या 15 मिनट का चार्ट लगा के देखें तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो कैंडल बनी है, मीन ये 1 मिनट की कैंडल है, ये 15 मिनट की एक बुलिश कैंडल यहाँ पे बनी है। तो 15 मिनट की ये बुलिश कैंडल बन रही है, तो इसी का लो जो है इस कैंडल का मार्क कर लेंगे और इस कैंडल का हाई, ये कैंडल हाई बनाती जा रही है, इसी में अगर ये 5 पॉइंट और ऊपर कैंडल गई तो इसी को हम स्कैल्प ट्रेड कहते हैं। और स्कैल्प ट्रेड आप से आप अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्कैल्प ट्रेडिंग के लिए आपके पास जो एक्सपीरियंस होना चाहिए ना, वो आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस चाहिए स्कैल्पिंग करने के लिए। तो अगर आप स्कैल्पिंग करके प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो स्टॉक मार्केट में आप कॉन्टिन्यूसली अगर ट्रेड कर रहे हैं तो आपको कुछ दिन बाद वो एक्सपीरियंस हो जाएगा कि आप इंट्राडे ट्रेडिंग के अंदर बहुत सारे स्कैल्पिंग ट्रेड ले सकते हो और प्रॉफिट जनरेट मार्केट के अंदर कर सकते हो। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, लर्निंग आपको पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।